स्वागत है, सुबह के सात बज गए हैं और हम आपके लिए फिर से करंट अफेयर की सीरीज लेकर आ गए जहाँ पर आज हम लोग आपके साथ 9 फरवरी 2023 के महत्वपूर्ण करंट की सीरीज पढ़ेंगे। सबसे पहले 10 इसके महत्वपूर्ण टॉपिक थ्योरी, उसके बाद इससे जुड़े हुए एमसीक्यू पढ़ेंगे। जी हाँ, आने वाले रविवार से हम लोग साप्ताहिक करंट अफेयर पढ़ेंगे, एक बार में सभी पूरे एक सप्ताह का करंट अफेयर एक ही दिन में, क्योंकि यहाँ पे प्रतिदिन में आप लोग को भी समस्या होती है और एक ही दिन में एक हफ्ते का रटलो सीरीज हम लोग शुरू करने जा रहे हैं। जी हाँ, जहाँ पे करंट के साथ साथ सब विविध तथ्य होंगे। सबसे पहले हम लोग कोशिश करते हैं कि आज के जो महत्वपूर्ण टॉपिक है पढ़ लें। 9 फरवरी 2023 में इस वीडियो को जुड़िएगा, अपने मित्रों को शेयर करिएगा और अंत तक बने रहिएगा। सरकार ने मार्च 2026 तक पीएम कुसुम योजना का विस्तार किया। आइए जानते हैं कि सरकार ने प्रधानमंत्री किसान ऊर्जा उत्थान महाअभियान पीएम कुसुम योजना को मार्च 2026 तक बढ़ा दिया। विस्तार पीएम कुसुम का कार्य कार्यान्वयन पर महामारी के प्रभाव की भरपाई करने में मदद करेगा। केंद्र ने 2022 तक 3800 मेगावाट की सौर क्षमता जोड़ने के लिए 2019 में इस योजना को लॉन्च किया था। सरकार ने इस योजना में चौंतीस हज़ार चार सौ बाईस करोड़ रुपए का निवेश करने की योजना बनाई थी। आइए पीएम कुसुम के बारे में कुछ महत्वपूर्ण तथ्य पढ़ लेते हैं जो परीक्षा के लिए उपयोगी है। इस योजना का उद्देश्य भारतीय किसानों को ऊर्जा सुरक्षा प्रदान करने के लिए सौर क्षमता को बढ़ावा देना है। साथ ही यह योजना सौर ऊर्जा उत्पादन में भारत की हिस्सेदारी बढ़ाकर लक्ष्य को प्राप्त करने में मदद करती है। पीएम कुसुम में तीन मुख्य घटक होते हैं। कंपोनेंट सी सरकार 15 लाख ग्रिड से जुड़े कृषि पंपों को सोलराइजेशन के लिए काम करेगी। आइए देखते हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने 6 से 8 फरवरी 2023 तक बेंगलुरु में तीन दिवसीय भारत ऊर्जा सप्ताह का उद्घाटन किया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 6 से 8 फरवरी 2023 तक बेंगलुरु में तीन दिवसीय भारत ऊर्जा सप्ताह का उद्घाटन किया। यह आयोजन उन चुनौतियों और अवसरों पर चर्चा करने के लिए पारस्परिक और गैर पारंपरिक ऊर्जा उद्योग, सरकारों और शिक्षा जगत के नेताओं को एक साथ लाएगा जो एक जिम्मेदार ऊर्जा संक्रमण प्रस्तुत करते हैं। भारत की ऊर्जा भविष्य की चुनौती और अवसरों पर चर्चा करने के लिए 3000 से अधिक प्रतिनिधि, 1000 प्रदर्शक और 500 वक्ता एकत्रित होंगे। कार्यक्रम के दौरान प्रधानमंत्री वैश्विक तेल और गैस सीईओ के साथ एक गोलमेज बातचीत में भाग लेंगे। वह हरित ऊर्जा के क्षेत्र में कई पहल भी शुरू करेंगे। आइए देखते हैं कुछ इसके विविध तथ्य। News PM Modi. PM Modi ने एनसीसी के 75 सफल वर्षों को चिन्हित करने के लिए पचहत्तर रुपए का विशेष सिक्का जारी किया। पीएम मोदी ने राजस्थान के भीलवाड़ा में भगवान देवनारायण के ग्यारह एक ग्यारह हजार मतलब एक हज़ार एक सौ ग्यारहवें अवतार महोत्सव को संबोधित किया। पीएम मोदी ने कर्नाटक महाराष्ट्र के कई विकास योजनाओं का शुभारंभ किया। पीएम मोदी ने उत्तर प्रदेश के बस्ती जिले में सांसद खेल महाकुंभ बाईस तेईस के दूसरे चरण का उद्घाटन किया। पीएम मोदी ने सिकंदराबाद को विशाखापट्टनम से जोड़ने वाली आठवीं वंदे भारत ट्रेन वर्चुअली हरी झंडी दिखाई। जी हाँ, अब हम बढ़ते हैं आज के तीसरे टॉपिक की तरफ जो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। जी हाँ, इसमें सऊदी अरब फुटबॉल एशियाई कप 2027 की मेजबानी करेगा। एशियाई फुटबॉल परिसंघ ने घोषणा की कि सऊदी अरब 1956 में अपनी स्थापना के बाद से अपने इतिहास में पहली बार एशियाई राष्ट्र कप 2027 की मेजबानी जीती है। यह बहरीन की राजधानी मनामा में एशियाई फुटबॉल परिसंघ की तैंतीसवीं कांग्रेस के कार्य के दौरान आया। दिसंबर 2022 में भारत की वापसी के बाद मनामा में कांग्रेस में सऊदी अरब एकमात्र बोली प्रस्तुत की गई थी, जबकि कतर 26 जून से 26 से 16 जुलाई 2023 तक एशियाई फुटबॉल कप के अगले संस्करण की मेजबानी करेगा। जी हाँ, अगला टॉपिक है आपके सामने, दिल्ली बाल अधिकार निकाय ने व्हाट्सएप चैटबॉक्स सेवा बाल मित्र लॉन्च की। दिल्ली बाल अधिकार संरक्षण आयोग ने दिल्ली में बच्चों माता पिता के संचार सहायता प्रदान करने के लिए एक व्हाट्सएप चैटबॉट बाल मित्र लॉन्च किया है। चैटबॉट बाल मित्र बच्चों और उनके अधिकारों के बारे में प्रमाणिक जानकारी के स्रोत के रूप में काम करेगा। चैटबॉट की कुछ विशेषताओं में शिकायत पंजीकरण, जानकारी खोजना और शिकायत की स्थिति पर नजर रखना और प्रवेश पर जानकारी मांगना शामिल है। चैटबॉक्स का उद्देश्य बच्चों और उनके अधिकारों से संबंधित विभिन्न मामलों पर प्रमाणिक जानकारी प्रदान करना है। उसके माध्यम से रिपोर्ट में किए गए मामलों की गोपनीयता सुनिश्चित करना है। माता पिता डीसीपीआर के साथ प्रवेश संबंधित मुद्दे जैसे शिक्षा संबंधी मुद्दों पर चर्चा कर सकते हैं। ये जनता और सरकार के बीच संचार की खाई को दूर करने की कोशिश करता है। दिल्ली सरकार द्वारा शुरू की गई योजना अभियान दिया जलाओ पताके नहीं, हाबी हब योजना, मेरा ईवी पोर्टल, श्रमिक मित्र योजना, पर्यावरण साथी चैटबॉक्स और वेबसाइट, मुख्यमंत्री मुफ्त सीवर कनेक्शन योजना। जी हाँ, टॉपिक पांचवा नंबर है आपका। जनवरी में भारत की बेरोजगारी दर चार महीने के निचले स्तर पर सात दशमलव एक चार पर आ गई। जनवरी 2023 में भारत की बेरोजगारी दर सात दशमलव चार चार महीने में सबसे कम हो गई, जो दिसंबर 2022 में आठ दशमलव तीन जीरो परसेंट थी। यह data centre for monitoring Indian economy द्वारा जारी किया गया था। जनवरी में शहरी बेरोजगारी दर पिछले महीने दस दशमलव जीरो नौ से घटकर आठ दशमलव पाँच पाँच हो गई है, जबकि ग्रामीण बेरोजगारी दर सात दशमलव चार चार परसेंट से गिरकर छः दशमलव चार आठ हो गई है। राज्यों में बेरोजगारी जम्मू कश्मीर में सबसे अधिक इक्कीस दशमलव आठ परसेंट थी। इसके बाद हरियाणा में इक्कीस दशमलव सात परसेंट और राजस्थान में इक्कीस दशमलव एक परसेंट थी। जनवरी में दिल्ली में बेरोजगारी सोलह दशमलव सात, गोवा में सोलह दशमलव दो, असम में सोलह दशमलव एक और त्रिपुरा में सोलह परसेंट थी।
आइए ध्यान से देखते हैं कि महाराष्ट्र में छियानवेवां अखिल भारतीय मराठी साहित्य सम्मेलन शुरू हो गया। जी हाँ, छियानवेवां अखिल भारतीय मराठी साहित्य सम्मेलन प्रतिष्ठित साहित्यिक शिखर सम्मेलन महाराष्ट्र में वर्धा जिले में शुरू हुआ। इसका उद्घाटन मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे और स्कूल शिक्षा मराठी भाषा मंत्री दीपक सरकार ने किया था। प्रथम मराठी साहित्य सम्मेलन अठारह सौ अठहत्तर पुणे में न्यायमूर्ति महादेव गोविंद रानडे की अध्यक्षता में आयोजित किया गया था। उद्घाटन समारोह में बोलते हुए दीपक केसरकर ने चिंता व्यक्त की, मराठी स्कूल धीरे धीरे बंद हो रहे हैं और चल रहे साहित्यिक शिखर सम्मेलन में इस मुद्दे पर चर्चा करने का सुझाव दिया। जी हाँ, याया त्सो लद्दाख का पहला जैव विविधता विरासत स्थल बन जाएगा। ठीक है, यात्सो को लद्दाख की पहली जैव विविधता विरासत स्थल बी एच एस के रूप में प्रस्तावित किया गया। यह 4820 मीटर की ऊंचाई पर स्थित अपनी खूबसूरती झील के लिए पक्षियों के स्वर्ग के रूप में जाना जाता है। प्रस्तावित याया त्सो साइट का लगभग 600 वर्ग किलोमीटर का क्षेत्र होगा, जिसमें झील का वाटर शेड भी शामिल होगा। यायात्सो लद्दाख की सबसे खूबसूरत झीलों में से एक है। यायात्सो बड़ी संख्या में पक्षियों और जानवरों के लिए घोंसला बनाने का आवास है, जैसे कि water headed goose, black necked crane, ब्राह्मणी बत्तख। केरल, देखिए इसकी जो पीडीएफ फाइल है वो आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी। टेलीग्राम पर आप सर्च करिएगा दुर्गेश सर बिना स्पेस के और E-Learning With Durgesh से जुड़िएगा सभी लोग। केरल सरकार ने तिरुवनंतपुरम और कोच्चि में green house green hydrogen hub विकसित करने के लिए 200 करोड़ रुपए की घोषणा की है। जी हाँ, अगले दो वर्ष में कोच्चि और तिरुवनंतपुरम में ग्रीन हाइड्रोजन हब स्थापित करने के लिए वायबिलिटी गैप फील्डिंग फंडिंग अनुदान इक्विटी समर्थन के लिए 200 करोड़ रुपए की योजना की घोषणा की। इसे 150 मेगावाट के इलेक्ट्रोलाइजर स्टोरेज इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ स्थापित किया जाएगा। पानी के इलेक्ट्रोलिसिस माध्यम से उत्पादित हाइड्रोजन के हरित हाइड्रोजन के रूप में जाना जाता है। जी हाँ, नौवां नंबर है आज ऑस्ट्रेलिया ने अपने बैंक नोटों में ब्रिटिश राजशाही को हटाने की घोषणा की। ऑस्ट्रेलिया ने घोषणा की अपने बैंक नोटों से ब्रिटिश सम्राट को मिटा देगा। दिवंगत महारानी एलिजाबेथ की द्वितीय छवि को डॉलर पाँच के नोट पर स्वदेशी संस्कृति का सम्मान करने वाले डिजाइन के साथ बदल देगा। केंद्रीय बैंक ने अपने उत्तराधिकारी चार्ल्स द्वितीय को पाँच डॉलर के नोट बाहर करने के निर्णय का मतलब है कि ऑस्ट्रेलियाई की कागजी मुद्रा पर कोई ब्रिटेन अधिकारी आधारित सम्राट नहीं रहेगा। पाँच डॉलर बिल ऑस्ट्रेलिया का एकमात्र बचा हुआ बैंक नोट था जिसमें अभी भी सम्राट की छवि थी। मौजूदा पाँच डॉलर का नोट वैध रहेगा। पाकिस्तान के पूर्व राष्ट्रपति परवेज मुशर्रफ का निधन हो गया। जी हाँ, पाकिस्तान के पूर्व राष्ट्रपति परवेज मुशर्रफ का उन्यासी वर्ष की आयु में निधन हो गया। मुशर्रफ एक चार सितारा जनरल थे, जिन्होंने उन्नीस सौ निन्यानवे तख्तापलट में सत्ता पर कब्जा करने के बाद लगभग एक दशक तक पाकिस्तान पर शासन किया। मुशर्रफ मार्च 2016 में दुबई में स्वनिर्वासन में और 2007 में संविधान को निलंबित करने के लिए राजद्रोह के मुकदमे का सामना कर रहे थे। उनका जन्म उन्नीस सौ तिरालीस में नई दिल्ली में हुआ था। वह केवल चार साल के थे जब उनका परिवार उन्नीस सौ सैंतालीस में पाकिस्तान चला गया। उनके पिता विदेश मंत्रालय में सेवा की, जबकि माँ एक शिक्षिका थी और परिवार ने इस्लाम के उदारवादी सहिष्णु ब्रांड की सदस्यता ली। जी हाँ, आज के टॉप दस प्रश्न हैं जो आपकी परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण हैं। आप सभी साथी एक बार इस वीडियो को अपने मित्रों को शेयर कर दीजिए ताकि आपके सभी साथी मित्र इस सेशन के अंत तक कॉपी कलम के साथ बने रहे, क्योंकि सीरीज आप सभी के लिए काफ़ी अहम और काफ़ी महत्वपूर्ण है। जी हाँ, यहाँ पहला सवाल आपके सामने आपके डिस्प्ले पर है, शायद आपको दिख रहा होगा। केंद्र सरकार ने प्रधानमंत्री किसान ऊर्जा सुरक्षा एवं उत्थान महाअभियान पीएम कुसुम योजना को मार्च 2026 तक बढ़ा दिया। पीएम कुसुम योजना किस वर्ष शुरू की गई थी? 2016, 17, 18, 19। जी हाँ, इस प्रश्न का उत्तर होगा 2019। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में किस शहर में तीन दिवसीय भारत ऊर्जा सप्ताह का उद्घाटन किया? बेंगलुरु, नई दिल्ली, चेन्नई, अहमदाबाद। जी हाँ, बेंगलुरु इस प्रश्न का सही जवाब है। अगला है आपके सामने, निम्नलिखित में कौन सा देश फुटबॉल एशियाई कप 2027 की मेजबानी करेगा? पाकिस्तान, बांग्लादेश, यूएई, सऊदी अरब। जी हाँ, सऊदी अरब इस प्रश्न का सही जवाब है। किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश सरकार ने राज्य में बच्चों और माता पिता के संचार सहायता प्रदान करने के लिए व्हाट्सएप चैट बॉक्स बाल मित्र लॉन्च किया? महाराष्ट्र, दिल्ली, पंजाब, केरल। इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा? बी। अगला है आपके सामने, जनवरी 2023 में भारत की बेरोजगारी दर दिसंबर 2022 में 8.3 परसेंट से घटकर 7.14 हो गई। यह डेटा किस विभाग द्वारा जारी किया गया? जी हाँ, आर्थिक मामलों का विभाग, श्रम और रोजगार मंत्रालय, centre for monitoring Indian economy, NITI Aayog. प्रश्न का उत्तर सी होगा, centre for monitoring Indian economy. जी हाँ, आज का छठा सवाल है जो आपके डिस्प्ले पर दिखाई दे रहा होगा। छियानवेवां अखिल भारतीय मराठी साहित्य सम्मेलन महाराष्ट्र के किस जिले में शुरू हुआ? वर्धा, मुंबई, नागपुर, नासिक। जी हाँ, इस प्रश्न का उत्तर होगा वर्धा। या यायात्सो, जिसने अपनी खूबसूरत झील के लिए पक्षियों के स्वर्ग के रूप में जाना जाता है, को जैव विविधता विरासत स्थल के रूप में प्रस्तावित किया गया। किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है? जम्मू कश्मीर, मेघालय, हिमाचल प्रदेश, लद्दाख। इस प्रश्न का उत्तर होगा डी, लद्दाख। अगला है, किस राज्य सरकार ने ग्रीन हाइड्रोजन हब विकसित करने के लिए 200 करोड़ रुपए की योजना की घोषणा की? महाराष्ट्र, तमिलनाडु, उड़ीसा, केरल। जी हाँ, इस प्रश्न का उत्तर होगा डी, केरल।
अगला सवाल आपके सामने है, निम्नलिखित में किस देश ने हाल ही में अपने बैंक नोटों में ब्रिटिश राजशाही को हटाने की घोषणा किया? फिनलैंड, न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया, दक्षिण अफ्रीका। तो यहाँ पर इस प्रश्न का जो सही जवाब होगा वो होगा ऑस्ट्रेलिया, अर्थात इस सवाल का उत्तर सी है। परवेज मुशर्रफ का हाल ही में उन्यासी वर्ष के निधन हो गया, वह किस देश के पूर्व राष्ट्रपति थे? ईरान, नेपाल, भूटान, पाकिस्तान। तो इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा? डी। आप लोग ऑनलाइन क्लास और नोट्स के लिए इस नंबर पर व्हाट्सएप करके जानकारी ले सकते हैं, घर बैठे सभी नोट्स प्राप्त कर सकते हैं। यहाँ पे इस पीडीएफ भी आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगा, E-Learning With Durgesh के ऐप पर, और यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाइएगा। प्ले स्टोर से E-Learning With Durgesh के ऐप डाउनलोड कर लीजिएगा और घर बैठे सभी नोट्स प्राप्त कर सकते हैं आप सभी लोग। जी हाँ, यहाँ पर आप सभी नोट्स प्राप्त कर सकते हैं। यहाँ पे नंबर है, अगर आप जौनपुर से हैं तो इस नंबर पर भी आप व्हाट्सएप करके जानकारी ले सकते हैं। और टेलीग्राम पर दुर्गेश सर सर्च करके E-Learning With Durgesh पर जुड़िएगा, इसकी जो भी है पीडीएफ वो मिल जाएगी। और आज की जो महत्वपूर्ण क्लासेस होगी शाम के सात बजे केवीएस के इंपॉर्टेंट मैराथन चल रही है, शाम के नौ बजे भी आपके लिए मैराथन सीरीज होगी, तो आप इस मैराथन सीरीज का हिस्सा बनिएगा, अपने सभी मित्रों को वीडियो शेयर करिएगा। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, बाय बाय। हाँ, वीडियो को शेयर करिए, लाइक नहीं किया तो लाइक करके रखिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिएगा। Bye bye.